हेलो व्यूवर्स, आज हम समझेंगे कि आपदा किसे कहते हैं। आपदा ज़्यादातर आपने बुक्स में पढ़ा होगा, ज्योग्राफी की बुक्स में, भूगोल में। भूगोल में लिखा होता है ये शब्द आपदा। तो आपदा क्या होता है? आपदा एक तरीके की घटना है, ठीक है, घटना है। घटना ऐसी घटना जो आ, कोई घटाई नहीं जाती, किसी के हाथ में नहीं है, कुछ नहीं है, एक प्राकृतिक घटना है। प्राकृतिक यानी कि खुद से घटने वाली घटना, जैसे पेड़ का बढ़ना प्राकृतिक है, हवाओं का चलना प्राकृतिक है, हमारा उस पर कोई कंट्रोल नहीं है। वैसे ही ये जो आपदा है ये भी एक प्राकृतिक घटना है जिस पर इंसानों का कोई कंट्रोल नहीं है। ये एक ऐसी घटना होती है जो ऐसी ताकतों द्वारा घटित होती है जो मानव के नियंत्रण से बिल्कुल बाहर है, मतलब मानव इनके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, इस तरीके की घटनाएं होती हैं। और ये जो घटनाएं होती हैं ये बिल्कुल थोड़े समय के लिए होती हैं, तीन सेकंड के लिए, चार सेकंड के लिए, या एक घंटे के लिए, दो घंटे के लिए, ठीक है, ऐसे बहुत ही थोड़े समय के लिए होती हैं, लेकिन बिना चेतावनी के घटित होती हैं। कोई चेतावनी नहीं दी जाती, कोई पहले से कुछ नहीं बोला जाता और किसी को कुछ पता नहीं होता। बिना चेतावनी के ये घटनाएं एकदम से घटित हो जाती हैं और बहुत ही थोड़े समय के लिए होती हैं। इसकी वजह से पूरा जो जीवन है वो तहस नहस हो जाता है, बड़े पैमाने पर जान का और माल का दोनों का ही नुकसान होता है। इस तरीके की घटनाओं को हम आपदा कहते हैं। तो ऐसी घटनाएं कौन-कौन सी होती हैं? जैसे कि बाढ़, ठीक है, बाढ़ का आना, भूकंप का आना, ठीक है, पहाड़ों का खिसक जाना और नदियों में बाढ़ आ जाना, या फिर समुद्र में आ, सुनामी आ जाना, ठीक है, समुद्र में सुनामी की लहरें आ जाना, समुद्र का ऊपर आ जाना और बवंडर का आना, ये सारी घटनाएं ऐसी हैं जो बहुत थोड़े समय में घटित होती हैं, चार मिनट, पाँच मिनट, कई बार भूकंप तो दो से तीन सेकंड के भूकंप में ही हज़ारों की संख्या में, लाखों की संख्या में जान माल का नुकसान हो जाता है। बाढ़ एकदम से आ जाती है कि पता तो चल जाता है पहले से कि पानी भरा हुआ है, लेकिन आती एकदम से है, ठीक है। भूकंप, पहाड़ों का खिसकना, पहले से कुछ पता नहीं चलता, पहाड़ एकदम से खिसक जाते हैं। तो ये जो इस तरीके की घटनाएं होती हैं, इस तरीके की और भी घटनाएं हो सकती हैं। तो ऐसी जितनी भी घटनाएं हैं जो प्राकृतिक घटनाएं हैं, अब ये जितनी भी घटनाएं होती हैं ये कई तो प्राकृतिक होती हैं, लेकिन कई ऐसी भी होती हैं जो मनुष्यों की वजह से ही प्राकृतिक घटनाएं होती हैं। जैसे पहाड़ों पे बहुत ज़्यादा ड्रिलिंग वगैरह करना, तो उससे पहाड़ खिसकने लग जाते हैं, तो प्राकृतिक ही, लेकिन मनुष्य उसमें अपना मतलब हस्तक्षेप कर रहे हैं, मनुष्य उसमें अपनी नाक फंसा रहे हैं, तो फिर उस वजह से वो हो रही है। तो खैर हम कह सकते हैं कि आपदा किसे कहते हैं? ऐसी घटनाएं जो मनुष्य के नियंत्रण से बिल्कुल बाहर है, मनुष्य उन पर कोई नियंत्रण नहीं कर सकता और ये बिना चेतावनी दिए बहुत ही थोड़े से टाइम में घटित हो जाती है और प्राकृतिक घटनाएं होती हैं। तो ऐसी घटनाओं को हम क्या कहते हैं? आपदा कहते हैं, ठीक है। आपदा आ गई। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और किसी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए या किसी वर्ड का मीनिंग जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.